Good morning friends, welcome back to my channel. तो इन प्यारे प्यारे खूबसूरत फ्लावर्स के साथ मैं आज आप लोगों को एक DIY बहुत ही आसान तरीके से मैंने अपने गार्डन को सुंदर बनाने के लिए बनाया है फ्रेंड्स। तो आप भी ज़रूर इसे बनाएँ और ये बिल्कुल वेस्ट मटेरियल से बना हुआ है। तो चलिए मैं दिखाती हूँ कि कौन सा मैंने DIY बनाया है घर पर। तो इसके लिए मैंने लिया है, देखिए इस तरह से एक छोटा सा डेप्थ वाला पॉट लिया है मैंने। और ये पीवीसी पाइप जो आती है हमारे घर पर, जब हम घर बनाते हैं तो वेस्ट जो बचा रहता है पाइप कटा वाला, तो उसको हम इस्तेमाल कर सकते हैं। तो देखिए मैंने पाइप में दो दो जगह होल बना लिए हैं इस तरह के, और पॉट में भी दो होल बना लिए हैं। यहाँ पर देखिए मैंने रस्सी लगाया है, तो आप चाहे तो रस्सी का इस्तेमाल कर सकते हैं, चाहे तो आप तार का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो मेरे पास अभी तार नहीं है तो मैं इस तरह से रस्सी का ही इस्तेमाल कर रही हूँ और ये काफ़ी मजबूत रस्सी है। इसको बांधने का पर्पज़ ये है कि जब यदि हवा या तूफान चलती है तो हमारा पॉट नीचे गिरकर ख़राब ना हो, पॉट टूटे ना और हमारा प्लांट भी ख़राब ना हो। तो इन दोनों को अटैच करना है, इस तरह से बांध देना है। यदि आपके पास तार है तो तार में भी बहुत ही अच्छे से बनेंगे। तो इन दोनों को इस तरह से मैं बांध दूंगी यहाँ पर इस तरह से। अब देखिए ये ज़्यादा हिल नहीं रहा है। आप चाहें तो चार होल भी कर सकते हैं, जिससे कि काफ़ी और मजबूत हो जाएगा, पॉट में भी और क्या बोलते हैं पाइप में भी, दोनों में। तो मैंने दो ही होल किए हैं और इस तरह से मैंने बांध दिया है। और इसमें मैं वाइंडरिंग जो लगाई थी फ्रेंड्स, उसको मैंने निकाल लिया है। देखिए इस तरह से मैं, आप चाहें तो तुरंत भी लगा सकते हैं, चाहे तो पहले भी तैयार कर सकते हैं प्लांट। तो मेरा ये जो प्लांट है टर्टल वाइन पर्पल कलर का, वो इसी पॉट में लगा हुआ था, तो मैंने पॉट उल्टा करके निकाल लिया था। अब मैं इसी पॉट में इस प्लांट को रख दूंगी और थोड़ा सा हल्का सा ये जो ड्रेनेज होल है उसमें मैंने थर्माकोल के पीसेस रख दिए हैं और इस प्लांट को मैं इसमें रख दूंगी इस तरह से और थोड़ा सा पुश कर दूंगी ताकि ये अच्छे से जम जाए और प्लांट अच्छे से सरवाइव कर सके। मैंने प्लांट को बिल्कुल भी डैमेज नहीं किया है, इधर उधर हिलाया नहीं है। तो ये बहुत ही आसान तरीके से आप बना सकते हैं। आप चाहें तो जो पाइप मैंने सिंपल सा लगाया है उसमें आप बहुत सारे कलर्स भी कर सकते हैं, पेंट कर सकते हैं कलर, जिससे कि ये बहुत ही खूबसूरत दिखेगा। और एक दूसरे तरीके से मैंने और भी बनाया है, उसे भी अभी मैं दिखाऊंगी। तो इस तरह से बगल में देखिए आप, यहाँ पर रस्सी दिख रहा होगा, इसको मैं आगे वीडियो में दिखाती हूँ। तो बस फ्रेंड्स ये बहुत आसान है। आप एक पॉट ले लीजिए, चार या छः इंच का या दस इंच का पॉट, और उसमें मिट्टी भर दीजिए। देखिए इस तरह से। और मैंने मिट्टी में पाइप को गड़ा दिया है। यहाँ पर देखिए इस तरह से मैंने मिट्टी भर लिया था और पाइप को गड़ा दिया है। और ये जो नीचे पॉट है, गमले में भी मैं टर्टल वाइन लगा दूंगी ताकि ये भी अच्छा खूबसूरत दिखे। जब ये बढ़ जाएगा तो बहुत ही सुंदर एक टावर की तरह खूबसूरत लगेगा, सुंदर लगेगा।
तो इसे आप इस तरह से भी लगा सकते हैं। और भी कोई दूसरे प्लांट भी वाइंडरिंग ज्यू है, टर्टल वाइन है, ग्रीन वाला या फिर टेंगल हार्ट है, इस तरह के भी प्लांट आप नीचे पॉट में लगा सकते हैं और ऊपर पॉट में अलग प्लांट भी लगा सकते हैं। और सिंपल पाइप है तो उतना अच्छा नहीं दिख रहा होगा, लेकिन मेरे पास अभी कलर नहीं है, बाद में मैं कलर लाकर इसको कर लूँगी। तो इस तरह से हम DIY बना सकते हैं और ये जब गमला पूरा अच्छे तरीके से भर जाएगा तो बहुत सुंदर लगेगा। और बगल में देखिए फ्रेंड्स, मैंने क्या किया है, जो पाइप है उसमें मैंने जूट की रस्सी लगा दी है, तो थोड़ा सा वो ज़्यादा अच्छा लग रहा है इसकी बजाय। तो इसी कारण से मैंने दो पॉट तैयार किए हैं और दो तरीके से बनाए हैं। देखिए इसमें मैंने जूट की रस्सी लगाई है, प्रोसेस दोनों का सेम है। और आप भी इस तरह से कुछ अलग ढंग से भी आप बना सकते हैं, कलर कर सकते हैं, जूट की रस्सी लगा सकते हैं, माइक्रम धागा भी लगा सकते हैं, चिपका सकते हैं ग्लूगन की सहायता से। और इस तरह से हम अपने गार्डन को सुंदर बनाने के लिए DIY कुछ कुछ तरीके से तैयार कर सकते हैं। तो मेरे पास ये खाली पड़ा था तो मैंने सोचा क्यों ना मैं भी इस तरह से बना लूँ। और जब ये पॉट पूरे अच्छे से भर जाएंगे फ्रेंड्स तो काफ़ी खूबसूरत लगेंगे। और देखिए इस तरह से आज बारिश हुई है, ये सेकेंड दिन का वीडियो है मेरा, जिस दिन मैंने बनाया था उसके दूसरे दिन का। तो देखिए कितना सुंदर लग रहा है बारिश होने के बाद इस तरह से। तो फिर मिलते हैं फ्रेंड्स, बाय बाय।